रूस के खिलाफ युक्रेनी सेना को मजबूत करने के लिए पश्चमी देश लगतार बड़े से बड़े हत्यारों की सप्लाई कर रहे हैं और इसी कड़ी में अब युक्रेन को खुखार लड़ाकु विमान F-16 मिलने जा रहा है दरसल रूस की सेना आश्मान से युक्रेन पर हमले कर रही है और युक्रेन की एयर फोर्स इन हमलों के आगे पस्त पढ़ती जा रही है लेकिन अब नीदरलैंड और देन्मार्क युक्रेन को F-16 फाइटर लड़ाकु जेट दे रहे हैं ये दोनों ही देश नेटों के सदस्य है और दूसरी बड़ी बात ये है कि युक्रेन लंबे समय से F-16 फाइटर जेट की डिमांड भी कर रहा था आपको बता दे कि युक्रेनी पाइलेट्स की ट्रेनिंग पूरी होने के बाद डेन्मार्क और नीदरलैंड युक्रेन को F-16 लड़ाकु विमान भेज़ देंगे और ये ट्रेनिंग इसी महीने से शुरू हो रही है इस सब के बीच रूसी मिसाइल और ड्रोन हमलों को बेशर करने में F-16 लड़ाकु विमान एक मजबूत हतियार साबित हो सकता है क्योंकि ये लड़ाकु जेट किसी भी मौसम और दिन या रात में अपने टार्गेट पर सटीकता से हमला कर सकते हैं F-16 लड़ाकु विमान की लंबाई 15 मीटर चोड़ाई 9.45 मीटर और उचाई 5 मीटर होती है ये 15,235 किलोमीटर तक की उचाई पर उड़ान भर सकते हैं इनका वजन 9.2 टन है और एक बार में ये 21.7 टन तक वजन उठा सकते हैं F-16 लड़ाकु विमान की रेंज 4,200 किलोमीटर है ये फाइटर चेट 2,145 किलोमीटर पती घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है ये सिंगल इंजन वाला मल्टी रोल लड़ाकु विमान है इसे किसी भी ऑपरेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है F-16 चौथी पीडी का लड़ाकु विमान है इसमें हवा से हवा और हवा से जमीन पर मार करने वाली मिसाइले लग सकती है F-16 पर लगने वाली मिसाइलों की रेंज 100 किलोमीटर तक है इस वाइटर जेट का राडार सिस्टम 84 किलोमीटर के दाइरे में 20 टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है लेकिन इस सब के बीच अमेरिका का कहना है कि F-16 से युक्रेन कुछ खास हासिल नहीं कर पाएगा क्योंकि जब तक उसे ये विमान मिलेंगे तब तक काफी देर हो चुकी होगी लेकिन बड़ा सवाल ये भी है कि रूस की पाँचवी पीडी के विमान सुखोई 35 के सामने F-16 कितना टिक पाएगा झाल टक का लगी होगी ा सवाल कि विमान के विमान ख्क गИ्मान झाल